नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप किसी भी बैंक का IFSC code कैसे पता कर सकते हैं, किसी भी ब्रांच का, किसी भी बैंक का। तो सबसे पहले आपको RBI की ऐप डाउनलोड कर लेनी है, जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी RBI के नाम से। इस तरीके की वो ऐप रहेगी जो आपको यहाँ पे दिख रही है। उसको आपको ओपन कर लेना है डाउनलोड करके। उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे होम पेज इस तरीके का दिखेगा और आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे क्विक लिंक्स का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे और आपको यहाँ पे IFSC code वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। इसमें आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी बैंक का आपको IFSC पता करना है या फिर MICR code पता करना है। ये दोनों कोड आप यहाँ पर से पता कर सकते हैं। जैसे हमको IFSC पता करना है तो हम यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे सर्च कर लेते हैं एक्सिस बैंक। हमको एक्सिस बैंक का पता करना है। हमने यहाँ पे सर्च कर लिया है एक्सिस बैंक। उसके बाद जिस भी ब्रांच का आपको सेलेक्ट करना है, ब्रांच का नेम आपको यहाँ पे डालना है। जैसे हमको बागेश्वर ब्रांच का पता करना है तो हम यहाँ पे बागेश्वर लिखेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे तहसील रोड बागेश्वर ब्रांच आ रहा है। इसमें हमको क्लिक कर लेना है। इसमें हम क्लिक करेंगे, उसके बाद हमको यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा है। अप्लाई में हम क्लिक करेंगे तो हमको यहाँ पे सारी ही डिटेल्स दिख रही हैं, बैंक का नाम, ब्रांच का नाम और एड्रेस आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ब्रांच का, और IFSC code हमको यहाँ पे दिख रहा है। तो इस तरीके से आप आसानी से किसी भी ब्रांच की IFSC code पता कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।